Hello friends, welcome to Angel Zayka kitchen. आज की हमारी रेसिपी है अफ़गानी, यानी कि आज हम बनाने वाले हैं Afghani chicken biriyani. बहुत ही मज़ेदार और Tasty बनती है। आप इस तरह से बनाओगे तो बाकी के सारे टेस्ट भूल जाओगे। तो आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए इसे बनाना शुरू करें। तो ये मैंने रफली चॉप करके प्याज लिए, बड़े साइज़ की प्याज है तो मैंने चार ये प्याज लिए हैं जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। ये मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप रिफाइंड ऑयल में या बटर या देसी घी किसी में भी बना सकते हो। तो ये मैंने चार चमचा भर के तेल लिया है और प्याज को डाल के हल्का सा ही हमें भूनना, इसमें कोई कलर नहीं लेके आना, बस प्याज का कच्चापन चला जाए। अब इसमें मैंने 20 से 25 लहसुन की कलियाँ, चार से पाँच हरी मिर्ची, एक टुकड़ा अदरक का रफली चॉप करके साथ में इसको भी हम भूनेंगे। इनको भी हल्का सा ही भूनना है, देखिए कोई इसमें कलर नहीं लेके आना। तो बस अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो ये प्याज वगैरह हमारे ठंडी हो चुकी हैं। अब इसे हम मिक्सी के जार में लेके हमें इसे पीसना है, इसका एक पेस्ट बनाना है। अब साथ में मैंने आठ से दस काजू लिए हैं और साथ में जाएगा ये खूब सारा हरा धनिया। अब इस सबको पीस के बढ़िया सा पेस्ट हमारा तैयार। तो ये मैंने दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो से तीन तेज़पात के पत्ते, दो दालचीनी के टुकड़े, दस से बारह काली मिर्च ली हैं। इनको मैंने बड़ी इलायची, छोटी इलायची को थोड़ा सा कूट के लिया है। तो सेम तेल में इसमें मैंने प्याज फ्राई करी थी, इसे हम खड़े मसाले ले लेते हैं। अब इसमें पेस्ट को डाल के और लगातार इसे हमें भूनना है अच्छा सा कलर आने तक, क्योंकि इसमें काजू हैं तो काजू क्या है तले में चिपक, तो लगातार इसे हमें प्याज वगैरह को भूनना है। तो देखिए बहुत अच्छा कलर आ गया है, इससे ज़्यादा नहीं भूनना। अब इसमें कुछ मसाले लेने हैं, तो चार चम्मच भर के मैंने नमक लिया है, डेढ़ चम्मच मैंने काल गरम मसाला, एक चम्मच भर के काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर जाएगा, दो चम्मच पिसा हुआ धनिया। अब इसमें डेढ़ सौ ग्राम करीब मैंने दही लिया। अब लगातार इसको हम मिक्स करेंगे जिससे कि दही हमारा फटे नहीं। अब थोड़ा सा जार में पानी डाल के इसमें डाल देते हैं। अब मसाले को हमें थोड़ा सा भूनना है। तो मसाला अच्छे से भुनकर हमारा तैयार है। ये मैंने पौन किलो चिकन लिया है। सारी चीज़ें, मसाले, प्याज वगैरह इसी के हिसाब से मैंने ली है। चिकन को मैंने दो से तीन बार अच्छे से वॉश करके लिया है। अब इसको मैंने ग्रेवी में इसको हमें पकाना है। अब इसमें मैंने पानी नहीं डाला, पहले भून लिया है मैंने मसाले में। अब इसके बाद इसे, इसमें हमें पानी लेना है। तो इतना पानी डालना है कि बस चिकन हमारा अच्छे से गल। तो एक बर्तन में पानी लिया है भगोने में। ये कुछ मैंने खड़े मसाले, हरा धनिया लिया है। तो पानी में डाल के एक बॉयल आने देते हैं। एक चम्मच इसमें नमक डाल देते हैं। तो ये मैंने गोल्डन वाले चावल लिए थे, बिरयानी वाले। तो एक घंटे के लिए मैंने पानी मैंने रखा है तो अच्छे से ये फूल गए हैं। पानी से इनको अलग कर लेते हैं। तो बिरयानी के लिए इन्हीं चावलों का आप इस्तेमाल कीजिए। वनस्पति चावल नहीं लेने क्योंकि वो टूट जाते हैं। अब चावलों को इसमें डाल देते हैं। पानी में अच्छा सा बॉयल आ गया है। अब चावल को पकने देते हैं। तो ये चिकन को चेक कर लेते हैं और इसमें मैंने दो से तीन, दो टुकड़े करके हरी मिर्च इसमें डाल दी हैं। बस इसको एक से दो बार इस तरह से घुमा देंगे और बस तब तक पकने देते हैं जब तक कि चिकन अच्छे से गल नहीं जाता। अब इसके बाद मैंने एक चम्मच इसमें कसूरी मेथी क्रश करके डाली है। तो चिकन का कलर से ही पता चल रहा है बहुत अच्छे से पककर ये हमारा तैयार अच्छा सा कलर भी आ गया है। अब गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इधर हमारे चावल भी बॉईल हो गए हैं। तो चावलों को पानी से अलग कर लेते हैं। अब इसमें हम चावल पूरी कढ़ाई में फैला देते हैं। तो पौन किलो ही चावल लिए थे तो पौन किलो ही मैंने चिकन लिया। उसी के हिसाब से सारे मसाले वगैरह तेल का हमने इस्तेमाल किया है। बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। दो पिंच इसमें मैंने फ़ूड कलर लिया है, पानी में थोड़ा सा लेके ऑरेंज और येलो, ऊपर से हरा धनिया डाल देते हैं। अब इसको अच्छे से ढक देंगे जिससे कि इसमें स्टीम बाहर ना निकले। अब इसमें एक से दो चम्मच मैंने बीच में पानी डाल दिया जिससे नीचे ये तले में लगे नहीं। अब तवे को गैस के ऊपर रख के गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो करके 10 से 15 मिनट के लिए पकने देते हैं। तो 10 से 15 मिनट बाद देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारी Afghani chicken biriyani बनकर तैयार है। देखिए तो ये हमारी गर्मा गर्म चिकन Afghani biriyani बनकर तैयार है। बिल्कुल परफेक्ट बनी, इतनी मज़ेदार और Tasty बनती है। इसके आगे आप सारे टेस्ट भूल जाओगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, यूज़फुल हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं ऐसे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।